नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के टाइटल और थंबनेल पर आपने बिल्कुल सही पढ़ा। आज के इस वीडियो के अंदर मैं BSNL 4G और 5G launch के बारे में बातचीत करने जा रहा हूँ, क्योंकि फाइनली गवर्नमेंट की तरफ से TCS मतलब टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज को ग्रीन सिग्नल मिल चुका है और उन्हें ऑलमोस्ट 26,821 करोड़ रुपए भी मिल चुका है BSNL 4G और 5G launch करने के लिए। इसके बारे में क्या कुछ अपडेट हमारे पास निकल के आए हैं, BSNL finally अपने 4G और 5G services को कब लॉन्च करने वाले हैं, पूरा डिटेल्स बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट, आपके चैनल Tech Scan पर चल रहा है एक iPhone 12 का गिव अवे। अगर आपको गिव अवे के अंदर पार्टिसिपेट करना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर पहला लिंक आपको गिव अवे वाले वीडियो का लिंक मिल जाएंगे। वीडियो को देखो, टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो करो और सिर्फ एक महीने के अंदर हो सकता है एक ब्रांड न्यू iPhone 12 आपका। चलिए वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, भारत के अंदर जो प्राइवेट टेलीकॉम कंपनी है, फॉर एग्जांपल रिलायंस जियो और एयरटेल, दोनों कंपनी ऑलरेडी अपने 5G services को लाइव कर दिया है भारत के बहुत सारे शहर के अंदर। वोडाफोन आइडिया का कोई भी अपडेट नहीं है, क्यों नहीं है इसके पहले वाले काफ़ी वीडियो के अंदर बता चुका हूँ कि उनके फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी ज़्यादा खराब है। लेकिन BSNL जो कंपनी है उनको गवर्नमेंट की तरफ से 1,64,000 करोड़ रुपए का जो बेल आउट पैकेज है वो यहाँ पर मिला है, जिसके अंदर BSNL कंपनी का रिवाइवल के बारे में काफ़ी सारे बातचीत चल रहा था कि अभी के टाइम के अंदर जो BSNL एक लॉस मेकिंग कंपनी है, बहुत ही जल्दी वो एक प्रॉफिटेबल कंपनी बनने वाले हैं। और प्रॉफिटेबल कंपनी कब बनेंगे? जब BSNL कंपनी अपने 4G और 5G services private company के साथ लॉन्च करेंगे। प्राइवेट कंपनी ऑलरेडी अपने सात साल से 4G service दे रहा है, उसी के साथ साथ अगर मैं 5G services की बात करता हूं तो ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है, लेकिन BSNL का 4G availability ही नहीं है भारत के अंदर, वो किस तरीके से 5G service देंगे? तो फाइनली 2020 साल के अंदर जब टेंडर को बुलाया गया था, नोकिया और ZD को टेंडर मिला था, उसके बाद सम जियोपॉलिटिकल रीजन BSNL को बैकआउट कर लिया गया था, BSNL को 4G service launch करने के लिए नहीं दिया गया था। लेकिन फाइनली 2022 के एंड तक हमें पूरा क्लैरिफिकेशन मिल चुका है कि कौन BSNL के लिए अपने 4G और 5G services को लॉन्च करेंगे। देखिए यहाँ पर तीन कंपनी इन्वॉल्व है। Number one TCS, Tata consultancy services, second Tejas network जो भी एक टाटा का इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग ग्रुप है, और थर्ड जो है वो है C dot, centre for development for telematics. ये जो तीन कंपनीज है ये मेनली BSNL के लिए अपने 4G और 5G services को लॉन्च करेंगे। अगर मैं 4G launching की बात करता हूँ तो जिसके लिए TCS को ऑलरेडी टेंडर मिल चुका है, 26,821 करोड़ रुपए ऑलरेडी गवर्नमेंट की तरफ से TCS को मिल चुका है। एक लाख मोबाइल टावर को 4G upgrade करने के लिए, उनके एग्जिस्टिंग 2G 3G जो मोबाइल टावर है उसे 4G upgrade करेंगे, जिसके लिए छब्बीस करोड़ रुपए ऑलरेडी टीसीएस को मिल चुका है। और टीसीएस के लिए जो इक्विपमेंट्स यहाँ पर मैन्युफैक्चर करेंगे वो करेंगे तेजस नेटवर्क, क्योंकि वो भी एक टाटा का ही कंपनी है, टाटा का ही आ, मतलब सब्सिडरी कंपनी है। तो तेजस नेटवर्क जो है वो भारत के इंडिजीनियस वे से पूरे तरीके से इंडिजीनियस वे से अपने इक्विपमेंट्स को मैन्युफैक्चर करेंगे जो बीएसएनएल अपने मोबाइल टावर्स के ऊपर रखेंगे। अभी आप ये बोलेंगे कि क्या उतना हाई क्वालिटी मॉडल्स वो बना पाएंगे, इक्विपमेंट्स बना पाएंगे? जी हाँ दोस्तों, ऑलरेडी प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट को दे दिया गया है बीएसएनएल को टीसीएस की तरफ से और वहाँ पर वो पास भी कर चुका है। मतलब काफ़ी हाई क्वालिटी सर्विसेज जो है वो यहाँ पर बीएसएनएल दे पाएंगे। इसके बाद अगर मैं सी डॉट की बात करता हूँ तो अक्टूबर महीने के अंदर जो इंडियन मोबाइल कांग्रेस हुआ था वहाँ पर BSNL 5G का डेमोन्स्ट्रेट सी डॉट की तरफ से किया गया था। मतलब सी डॉट आने वाले टाइम के अंदर, मतलब 2023 के अगस्त महीने के आसपास 5G services को भी लॉन्च करेंगे उसी 4G core network को यूज़ करके। मतलब बीएसएनएल जो यहाँ पर 5G service को लॉन्च करेंगे वो मेनली 5G NSA को लॉन्च करेंगे। जो एयरटेल लॉन्च कर रहा है, एयरटेल भी 5G NSA को लॉन्च कर रहा है, बीएसएनएल भी 5G NSA को लॉन्च करेंगे, जहां पर कोर नेटवर्क जो है वो 4G रहेंगे। इसका मतलब जनवरी 2023 से बीएसएनएल टीसीएस के साथ पार्टनरशिप करके अपने 4G service का ऑफिशियल लॉन्च करेंगे। धीरे धीरे भारत के डिफरेंट जगह के अंदर रोल आउट होना स्टार्ट कर देंगे। और अगर मैं अगस्त महीने की बात करता हूँ तो अगस्त महीने से सी डॉट की मदद से वही 4G core network को यूज़ करके 5G service भी लॉन्च कर देंगे बीएसएनएल की तरफ से। ऐसा फाइनल कॉन्फर्मेशन बीएसएनएल की तरफ से दे दिया गया है, जो काफ़ी बढ़िया बात है। तो अगर आप इंतजार कर रहे हैं BSNL 4G और 5G launch के लिए तो ये काफ़ी बढ़िया अपडेट हमारे पास निकल के आ रहा था। एक छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को SBSCRIBE करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye, take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसे कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।